हेलो फ्रेंड्स, लर्न विद विपुल में आप सब का स्वागत है नवेंबर 2019 और दिसंबर 2019, नवेंबर में JIB और DBF और दिसंबर में आपका जो हुआ था इस अटेम्ट से यनि नवेंबर दिसंबर 2019 अटेम्ट से जो पासिंग सर्टिफिकेट है अब डिजिटली आपके मेल आईडी पर IABF के द्वारा यानि Institute के द्वारा भेजा जाएगा ये फैसला लिया गया था IABF के द्वारा तो JIB maximum candidate जिन्होंने भी qualify किया है उनको आज ये passing certificate उनके mail पर registered mail पर मिल गया है अभी भी कुछ ऐसे candidates हैं जिनको नहीं मिला है तो कोई दिक्कत नहीं है ये first time ऐसा किया गया है IABF के द्वारा डिजिटल certificates भेजा जा रहा है कोई panic करने कज़रोत नहीं मेरे पास WhatsApp और मेरा Gmail Learn with People का Gmail भरा हुआ है आपकी query से किसार हमें नहीं मिला कोई दिक्कत नहीं है कुछ दिन रुख जाएए आज से कल तक में लगभग सारे candidates को भी जिन्होंने भी पास किया है ये certificate मिल जाएगा इस वीडियो में हम बात करेंगे passing certificate मिलने के बाद हमें क्या करना है लेकिन उसके पहले हम देख लेते हैं वो certificate कैसा है क्योंकि बहुत सारे candidates जिनको नहीं मिला है वो अभी panic करने की certificate कैसा है at least एक बार हम लोगों को पता तो चले तो चले एक candidate ने share किया है हम लोग आपके साथ share कर रहे है यही वो certificate है जो इस बार November 2019 attempt को qualify करने पे आपको IABF के द्वारा मिल रहा है आपके Gmail ID पे यह आपके registered mail ID पे तो इस certificate को share किया है हमारे साथ Mr. Dhaval ने और उनके permission से हम लोग इस वीडियो में इसको certificate को आपको दिखा रहे है तो बहुत सारे candidates ऐसे हैं जिनका WhatsApp पर भी message आ रहा है और mail पर भी हमारे message आ रहा है किसार हम लोगों को नहीं मिला है कोई दिक्कत नहीं है आज से ही आज morning से ही institute ने भेजना सुरू किया है मेभी कल तक आप लोग सबको मिल जाए एक दो दिन का time लगे सबको मिल जाएगा यह certificate अब certificate मिलने के बाद आपको क्या करना है हम लोग उसको देखेंगे इस वीडियो में चलिए अब हमने certificate देख लिया अब हम समझेंगे certificate आने के बाद हमें क्या क्या steps follow करना है so that कि हमें timely increment मिल जाए bank के द्वारा सबसे पहले आपको IABF के site पे जाना है वहाँ पे result section में आपको अपने mark sheet को download कर लेना है mark sheet पहले भी scorecard जिसको बोलता है पहले भी institute के द्वारा भेजा नहीं जाता था वो आपको site से ही लेना होता था download करना होता था सबसे पहले आप इसको soft copy में save करके रख लिजे कि आपको किस subject में कितने marks आए है उसके बाद आपको जो आज mail भेजा गया है IIBF के द्वारा जिसमें आपका digital certificate है वहाँ पे या फिर उस mail में आपको एक link भी दिया गया है उस link के थूँ भी download कर सकते हैं या उस mail में attach भी है वहाँ से आप certificate को भी download करके रख लिजे दोनों का soft copy रख लिजे उसके बाद आपको क्या करना है अपने bank के HR को एक application submit करना है थूँ branch manager branch manager के थूँ ही जाएगा direct आप भेजेंगा नहीं और उस application के साथ attach करना है जो भी आपने mark से download किया उसको एक photocopy और जो certificate आपने download किया उसका एक photocopy और बहुत सारे banks दो application submit करने बोलता है एक तो होता है आपको increment release करने के लिए और दूसरा होता है आपका जो data card है bank के पास personal data card PDC जिसको बोलता है बहुत सारे banks में उसको update करने के लिए ठीक है दोनों दो चीज है maybe आपका bank एक ही application मागए लेकिन अगर आप अगर आपके bank में requirement हो तो आप दो application में लिग सकते है एक increment release करने के लिए JIB qualify करने के बाद दूसरा आपके PDC को update करने के लिए जहाँ पे आपके qualification में JIB को add किया जाए अब यह आपको देखना होगा अपने bank HR से consult करके यह वहाँ पे एक application से काम चल जाएगा यह दो application देना होगा यह accordingly bank to bank differ करता है आप वहाँ देख लेंगे उसके बाद एक जो बहुत common आपका जो doubt है गि sir effective date क्या होगा हमारे increment का तो effective date होगा 23 December 2019 जिस date को result declare किया गया था आपके certificate पे भी यही date लिखा होगा तो इन steps को follow कीजिए और अब आप अराम से JIB का increment ले सकते हैं और आपका जो भी internal promotions के exam है JIB का जो marks का benefit मिलता है उसको अप ले सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद